तो हेलो लर्नर, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कॉलेज के ऐसे projects एंड आइडियाज़ के बारे में जो JavaScript की मदद से बनाए जा सकते हैं। JavaScript एक बहुत ही पॉपुलर लैंग्वेज है वेब डेवलपमेंट के लिए और इसका यूज आप single page applications S P A को बिल्ड करने के लिए कर सकते हैं, जैसे रिएक्ट या एंगुलर फ्रेमवर्क का यूज करके, या फिर ट्रेडिशनल मल्टी पेज एप्लीकेशंस को बनाने के लिए jQuery library का यूज करके। इसके अलावा और भी बहुत सारे यूजेस हैं JavaScript के जो इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। यूजेस ऑफ JavaScript देखने के बाद अपन डिस्कस करेंगे top ten computer science projects in JavaScript जो आप मिनी या माइनर कह लो या मेजर कह लो, आप अपने कॉलेज के लिए कर सकते हो। साथ ही अगर कोई प्रोजेक्ट का source code आपको चाहिए तो प्लीज़ कमेंट करिए प्रोजेक्ट का नाम, हम लोग source code का लिंक क्विकली प्रोवाइड कर देंगे। तो let's get started. आगे बढ़ने से पहले बता दूं, माइनर और मेजर प्रोजेक्ट पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है और काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स भी रहा है। तो आई बटन में जो लिंक दिख रही है ना, क्लिक करके देख सकते हो। साथ ही डिस्क्रिप्शन में तो अवेलेबल है ही। सबसे पहले एक वेब एप्लीकेशन बनाने के बारे में बात करते हैं। JavaScript एक बहुत ही पॉपुलर लैंग्वेज है वेब एप्लीकेशंस बनाने के लिए, क्योंकि ये वर्सेटाइल है और आप सिंगल पेज और मल्टी पेज दोनों प्रकार के एप्लीकेशंस बनाने के लिए उपयोग कर सकते हैं। सिंगल पेज एप्लीकेशंस के लिए आप रिएक्ट या एंगुलर जैसे फ्रेमवर्क्स का उपयोग कर सकते हैं, जिससे आपको कॉम्प्लेक्स यूजर इंटरफेसेस बनाने में आसानी हो जाती है। मल्टी पेज एप्लीकेशंस के लिए आप jQuery जैसी लाइब्रेरी का उपयोग कर सकते हैं, जिससे आप अपने वेब पेजेस में डायनामिक फंक्शनलिटी ऐड कर सकते हैं। चाहे आप सिंपल ब्लॉग या एक कॉम्प्लेक्स ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म बना रहे हो, JavaScript एक वेब डेवलपर के लिए ज़रूरी टूल है। दूसरा है गेम डेवलपमेंट। आपको ये शायद नहीं पता होगा कि JavaScript का उपयोग ब्राउज़र में चलने वाले गेम्स बनाने के लिए भी किया जा सकता है। आप फेजर जैसे लाइब्रेरी या यूनिटी जैसे फ्रेमवर्क का उपयोग करके फन और एंगेजिंग गेम्स बना सकते हैं, जिसे यूज़र्स अपने वेब ब्राउज़र में ही खेल सकते हैं। अगर आप गेम डेवलपमेंट में इंटरेस्टेड हैं और JavaScript का उपयोग करके गेम्स बनाने के बारे में और जानना चाहते हैं, तो ये एक बहुत ही अच्छा प्रोजेक्ट हो सकता है। अब नेक्स्ट डेटा विजुअलाइजेशन के लिए यूज करते हैं अपन JavaScript का। JavaScript बहुत ही अच्छा है क्योंकि इसमें H T M L और C S S के साथ इंटरेक्ट करके डायनामिक और इंटरैक्टिव विजुअलाइजेशंस बना सकते हैं। आप D three dot J S library का यूज करके चार्ट्स, ग्राफ्स और दूसरे विजुअलाइजेशंस भी बना सकते हैं। मोबाइल ऐप डेवलपमेंट के लिए भी आप JavaScript का यूज कर सकते हैं, रिएक्ट नेटिव या आयोनिक जैसे फ्रेमवर्क्स का। ये फ्रेमवर्क्स आपको कोड एक बार लिखने और उसे आईओएस और एंड्रॉयड डिवाइसेस दोनों में डिप्लॉय करने की सुविधा देते हैं। चैटबॉट डेवलपमेंट के लिए भी JavaScript का यूज किया जा सकता है। आप डायलॉग फ्लो या बूट प्रेस जैसे प्लेटफॉर्म्स का यूज करके चैट बॉक्स को बिल्ड कर डिप्लॉय कर सकते हो। मशीन लर्निंग के लिए JavaScript सबसे पॉपुलर लैंग्वेज तो नहीं है, लेकिन इमेज रिकग्निशन और नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग जैसे सिंपल टास्क के लिए यूज किया जा सकता है। आप TensorFlow dot J S या ब्रेन डॉट जे एस जैसे लाइब्रेरीज का यूज करके मशीन लर्निंग मॉडल्स बना सकते हैं। ब्लॉकचेन डेवलपमेंट के लिए भी JavaScript का यूज किया जा सकता है। आप W three dot J S library का यूज करके इथेरियम जैसे ब्लॉकचेन नेटवर्क से इंटरेक्ट कर सकते हैं और डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस डी एप्स बना सकते हैं। वेब ब्राउज़र एक्सटेंशंस के लिए भी JavaScript का यूज किया जा सकता है। हाँ, आप व्यू डॉट जे एस या रिएक्ट जे एस लाइब्रेरीज का यूज करके यूज़र इंटरफेस को बिल्ड और ब्राउज़र के ए पी आई के साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात बता दूं, Codelopment का Python full stack development course अब Udemy पर भी अवेलेबल है विद सर्टिफिकेशन। कहने को तो ये कोर्स पेड है सेवन नाइन नाइन अप्रॉक्स, लेकिन मेरे सब्सक्राइबर्स के लिए बिल्कुल फ्री है। डिस्क्रिप्शन में कूपन कोड है, जाइए और अभी एनरोल करिए। साथ ही आप अपने दोस्तों को भी प्यार दिखा सकते हो शेयर करके, तो इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा। अब हम बात करेंगे बारह JavaScript project आइडियाज़ के बारे में, जैसा कि आपने थंबनेल पढ़ा, जो आप दो हज़ार तेईस में अपने मिनी प्रोजेक्ट या माइनर प्रोजेक्ट या फिर मेजर प्रोजेक्ट के लिए ट्राई कर सकते हो। तो बात करते हैं सबसे पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म। आप JavaScript, रिएक्ट और नोड जे एस का यूज करके एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बना सकते हैं जिसमें यूजर प्रोफाइल्स, न्यूज़ फीड्स और मैसेजिंग कैपेबिलिटीज होंगी। नेक्स्ट है ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म। आप JavaScript और रिएक्ट और फायरबेस का यूज करके एक ऑनलाइन स्टोर बना सकते हैं जिसमें शॉपिंग कार्ट, पेमेंट गेटवे और प्रोडक्ट मैनेजमेंट सिस्टम होगा। नेक्स्ट है हमारा क्विज एप्लीकेशन। आप JavaScript और रिएक्ट का यूज करके एक क्विज एप्लीकेशन बना सकते हैं जिसमें आप यूजर्स को वेरियस टॉपिक्स पर क्विजेस दे सकते हैं। नेक्स्ट आपके लिए जो मैंने चूज किया वो है वेदर ऐप। आप JavaScript और ए पी आईज का यूज करके एक वेदर ऐप बना सकते हैं जिसमें रियल टाइम वेदर इंफॉर्मेशन दिखाया जाएगा। नेक्स्ट है रेसिपी ऐप। आप JavaScript, रिएक्ट और फायरबेसेस का यूज करके ना एक रेसिपी ऐप बना सकते हैं जिसमें यूजर्स अपने रेसिपीज शेयर कर सकते हैं और नए रेसिपीज डिस्कवर कर सकते हैं। उसमें आप यूजर्स, कस्टमर्स सबके प्रोफाइल बनाने का अलग-अलग पैनल बना सकते हो एंड उसमें कुछ-कुछ नई चीज़ें ऐड कर सकते हो। लेकिन अगर ये माइनर और मेजर प्रोजेक्ट है ना, तो पेमेंट गेटवे थोड़ा सा ऐड कर दोगे ना, तो ये थोड़ा सा अपने टीचर्स या आपके जो मेंटर्स हैं उनके लिए थोड़ा सा यूनिक लग जाएगा कि आपने कम से कम समय में बहुत कुछ सीखा है। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता दूं, आपको अगर लगता है ना कि ये प्रोजेक्ट ऑलरेडी बन चुका है मार्केट में या फिर ये नया हो चुका है, इसको मैं कैसे बनाऊं, तो आपका सोच गलत है। टीचर्स आपका ये नहीं देखता कि आपका आइडिया जो है वो कॉपी है या न्यू है, इनोवेटेड है। वो ये देखता है कि जो भी आपने बनाई उसका कंसेप्ट आपको आपका क्लियर है, या फिर आपने जो प्रेजेंटेशन दिया कहीं ये तो कॉपीड नहीं है ना, आपने जो बनाया वही प्रेजेंटेशन दे रहे हो, या फिर वो आपके दिमाग में क्लियर है भी या नहीं।
तो बात करते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारा फिटनेस ट्रैकर। आप JavaScript और रिएक्ट का यूज करके एक फिटनेस ट्रैकर बना सकते हो जिसमें यूजर्स अपने वर्कआउट्स लॉग कर सकते हैं और अपनी प्रोग्रेस को ट्रैक कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका चैट एप्लीकेशन। आप JavaScript और नोड जेएस का यूज करके एक रियल टाइम मैसेजिंग सिस्टम जिसमें यूजर्स प्रोफाइल्स, ग्रुप्स और मैसेजेस हिस्ट्री जैसे फीचर्स होंगे। और नेक्स्ट है आपका मूवी रिकमेंडेशन इंजन। आप JavaScript और एपीआईज का यूज करके एक मूवी रिकमेंडेशन इंजन बना सकते हो जिसमें यूजर्स को उनके प्रेफरेंसेस के हिसाब से पर्सनलाइज्ड मूवी रिकमेंडेशन दिया जा सकता है। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है ना वो है न्यूज़ एग्रीगेटर। आप JavaScript और एपीआईज का यूज करके एक न्यूज़ एग्रीगेटर बना सकते हैं जिसमें वेरियस सोर्सेज से न्यूज़ कलेक्ट करके डिस्प्ले किया जा सकेगा। अच्छा, एक चीज़ का आप हमेशा ख्याल रखिए, अगर कोई भी प्रोजेक्ट इसमें से चाहिए, किसी का भी source code चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में उस प्रोजेक्ट का नाम डालिएगा, जैसे कि न्यूज़ एग्रीगेटर आप लिख दीजिएगा, इसका आपको source code source code चाहिए, कमेंट बॉक्स में मैसेज करिएगा, हम तुरंत रिप्लाई करेंगे। जो बेहतर आपका source code का लिंक होगा वो मैं शेयर करूंगा, जहां से आप इजीली ले करके कॉपी करके अपने ग्रुप में बना सकते हो। तो नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया है ना that is expense tracker. आप JavaScript और रिएक्ट का यूज करके एक एक्सपेंस ट्रैकर बना सकते हैं जिसमें यूजर्स यूजर्स अपने एक्सपेंसेस ट्रैक कर सकते हैं और अपनी बजट को मैनेज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है लैंग्वेज लर्निंग ऐप। आप JavaScript और रिएक्ट का यूज करके एक लैंग्वेज लर्निंग ऐप बना सकते हो जिसमें इंटरेक्टिव लेसन्स और एक्सरसाइजेज होंगे जो यूजर्स को न्यू लैंग्वेज सीखने में हेल्प करेंगे। और इसमें और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो अपनी टीम बनाइए और उससे डिस्कस करिए, और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम लोग उस पर मदद करेंगे। नेक्स्ट जो आपके लिए चूज किया ना वो है जॉब बोर्ड। आप JavaScript, रिएक्ट और फायरबेस का यूज करके ना एक जॉब बोर्ड बना सकते हैं जिसमें एम्प्लॉयर्स जॉब ओपनिंग्स पोस्ट कर सकते हैं और जो जॉब सीकर्स हैं वो जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा डिमांड है इसमें। कुछ कुछ जो लॉजिक आप बनाएंगे ना वो लॉजिक मैटर करता है कि आपका प्रोजेक्ट कैसा है। ये सिर्फ कुछ प्रोजेक्ट आइडियाज़ हैं जिन पर आप काम शुरू कर सकते हो। याद रखें कि आपको एक ऐसा प्रोजेक्ट चूज़ करना है जो आपको इंटरेस्ट करता हो और आपकी स्किल्स और गोल्स से अलाइन है। तो ये थे कुछ कॉलेज प्रोजेक्ट्स जो आप JavaScript की मदद से बना सकते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको और कोई सजेशंस हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। If you have any questions please do let me know. अगर source code चाहिए तो भी आप कमेंट कर सकते हो, मैं डायरेक्टली आपको source code रिप्लाई में प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपको और कोई सजेशंस हैं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। तो यार आज के लिए इतना ही। आपको स्क्रीन पर और भी कुछ रिकमेंडेशंस दिख रहे हैं प्रोजेक्ट्स रिलेटेड, और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो ये आ, जा सकते हो, यहाँ पे विजिट कर सकते हो। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए have a good day, see you, bye bye.